खाने में लाजवाब और बनाने में इतना आसान, जिसे देखकर आपको लगेगा कि इतना आसान हो भी सकता है क्या। बिल्कुल आसान है और काफ़ी लाजवाब बनकर तैयार होता है। आप भी इस दिवाली अपने घर पर बनाएं और बच्चे बड़े सभी के साथ एंजॉय करें। चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए एक नारियल को मैंने ऊपर का छिलका हटाकर इसे बारीक पीस लिया था और एक कपड़े में इस तरह से डाल दिया है और इसका हम दूध निकालेंगे। तो हम लड्डू बनाने जा रहे हैं नारियल और नारियल के दूध से। तो इस तरह से निचोड़कर दूध अलग कर लिया और सूखे हुए नारियल को इस तरह से निचोड़े हुए नारियल को एक प्लेट में रखकर इसे तोड़ लेंगे, इस तरह से अलग-अलग कर लेंगे। इसके साथ हम डेसिकेटेड कोकोनट भी लाएंगे, इसे भी मिलाएंगे और फिर दोनों को मिलाकर हम साथ बनाएंगे। तो गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे, एक चम्मच इसमें घी डालेंगे और घी डालने के बाद इसमें सबसे पहले हम निचोड़े हुए नारियल का जो हमारा बूरा बना था उसे डालेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे भून लेंगे ताकि इसकी मॉइस्चराइज़र हट जाए। उसके बाद डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि सूखा हुआ नारियल का बूरा इसमें डालेंगे और इसे भी तीन से चार मिनट तक खुशबू आने तक भून लेंगे। जब खुशबू इसमें आने लगे, हल्का सा कलर चेंज होने लगे, तो जो हमने नारियल से दूध निकाला था उसे इसमें डालेंगे और मिक्स करेंगे। साथ ही हम एक कप इसमें चीनी डाल देंगे और मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम को लो रखेंगे और जब चीनी इस तरह से घुलने लगे, थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में आने लगे, तो इसमें हम तीन चम्मच Milk powder डालेंगे और फूड कलर डालेंगे। हम कलर डाल के बनाएंगे लड्डू, तो आप कलर ना डालना चाहें तो आप ना भी डालें, वाइट भी सीधा बना सकते हैं, क्योंकि नारियल के लड्डू वाइट ज़्यादा बनते हैं। मुझे कलर पसंद है, मैंने कलर डाल लिया। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे को और लास्ट में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और शाइनिंग आने के लिए, और इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद चेक करेंगे तो ये देखिए, ये बनने के लिए रेडी हो गया है। अगर इस टाइम पर हाथ में चिपके तो एक चम्मच आप घी इसमें और डाल सकते हैं, लेकिन ये परफेक्ट बना है। तो ये देखिए इस तरह से, और फिर डेसिकेटेड कोकोनट को हम इस तरह से रखेंगे सूखा और सूखे में लपेटेंगे लड्डू को और इस तरह से हाथों से करके इस तरह गोला बना लेंगे, लड्डू बना लेंगे। तो कुछ को मैंने लंबे बनाए, गोल बनाए और कुछ को मैंने नारियल लपेट दिए। तो इस तरह से हमारा ये लड्डू बनकर तैयार हो गया। काफ़ी आसान है, तुरंत बनता है और काफ़ी लाजवाब भी है। तो आप इस दिवाली ज़रूर बनाइए और खाइए। मैंने इस तरह से थाली में निकाल दिया है।
Video पसंद आई हो।
तो एक लाइक they दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे इसी तरह की नई और छोटी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। happy diwali.